बात करें यहाँ से अगर एडिबल oil पैक में सोयाबीन की, तो हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का नवंबर वायदा चौवन सौ पर कारोबार कर रहा है और दिसंबर वायदा भी चौवन सौ दस पर है। वायदा बाज़ार में सोयाबीन की कीमतों में भले ही नरमी देखने को मिली हो, लेकिन दिवाली के बाद कुछ जगह ऐसी है जहां पर मुहूर्त पर सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिली हैं। एक आधी मंडी में जो सोयाबीन का जो भाव है वो 9000 के ऊपर जाता हुआ नज़र आया। 9100 पर लगभग 9100 का भाव कि एक किसान को सोयाबीन का मिलता हुआ नज़र आया है। और जिस हिसाब से अब किसान घाटा खाने के बाद सोयाबीन को स्टॉक करके चल रहे हैं, होल्ड करके चल रहे हैं, किसानों का कहना है कि सोयाबीन की MSP भी नहीं मिल पा रही है, लागत निकालनी मुश्किल हो रही है, जबकि इतना महंगा बीज खरीद कर किसानों ने इसकी बुआई करी थी। और दूसरा, सरकार ने भी सोया खली का आयात करके सोयाबीन के किसानों का काफ़ी नुकसान किया है, ऐसा किसानों का क्या कहना है। और हमने देखा भी है कि सोयाबीन की जो कीमतें सोया खली के आयात के फैसले की वजह से सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो काफ़ी नीचे जाती हुई नज़र आई हैं। जो सोयाबीन दस दस बारह बारह हज़ार तक बिकती हुई नज़र आ रही थी, अब वो उतनी आधी भी MSP पर भी निकल जाए वो भी बहुत बड़ी बात है। कुछ दिन पहले तक हमने सोयाबीन का दाम किसी किसी मंडी में सत्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल तक जाते हुए देखा था, जबकि जो MSP है वो उससे कई गुना ज़्यादा है। तो जब MSP पर ही नहीं बिक रही तो किसान भला गिरावट पर भी क्यों ही बेचेंगे, तब भी नुकसान उठा रहे हैं तब भी। तो इसलिए किसानों ने अब इसको स्टॉक करके चलना शुरू कर दिया है। और किसानों का ये भी कहना है कि जिस हिसाब से उत्पादन के आंकड़े ज़्यादा बताए जा रहे हैं तो ये भला कैसे संभव हो सकता है, क्योंकि किसानों के किसानों का ये कहना है अभी सोयाबीन के ऊपर कि बुआई के समय सोयाबीन का बीज उपलब्ध ही नहीं था, और जब बीज उपलब्ध इतना नहीं था इतनी ज़्यादा मात्रा में, तो सोयाबीन का रकबा इतना कैसे बढ़ सकता है। और सोयाबीन जो अवेलेबल थी उस टाइम पे, जो उपलब्ध थी, वो भी पूरी की पूरी बुआई के लिए यूज़ नहीं की जा सकती थी, क्योंकि सोयाबीन की जो फसल थी कुछ दागी थी, तो उत्पादन इतना देखने को नहीं मिल सकता। और अगर बाई चांस ऐसा कुछ होता भी है तो बेमौसम बरसात इस बार जो हुई है उसकी वजह से सोयाबीन की जो फसलें हैं काफ़ी बड़े पैमाने पर ख़राब हुई हैं, जिसकी वजह से जो प्रोडक्शन है, जो उत्पादन होगा सोयाबीन का, वो कहीं ना कहीं ज़रूर प्रभावित होता हुआ नज़र आएगा। तो इसलिए किसानों ने अब खबरों पर ध्यान ना देते हुए सोयाबीन को स्टॉक करके चलना शुरू कर दिया। और देखा जाए तो किसानों ने ऐसा करके कुछ गलत भी नहीं किया है, क्योंकि किसानों को जब MSP भी नहीं मिल रही है तो वो भला गिरावट पर क्यों ही बेचेंगे, तब भी नुकसान उठा रहे हैं, तब भी तो इससे बेटर ही है कि किसान अपनी सोयाबीन को अभी होल्ड कर लें और कुछ समय अगले साल मार्च अप्रैल तक होल्ड करके रखें। जो सक्षम किसान है, होल्ड करने लायक हैं, वो होल्ड कर लें, तब तक सोयाबीन की जो कीमतें हैं कुछ बढ़ती हुई नज़र आ सकती हैं और किसानों को मुनाफा देती हुई नज़र आ सकती हैं। तब जाके सोयाबीन किसानों की जो लागत है कहीं निकल सकती है, अदरवाइज़ ऐसे ही सोयाबीन के कीमतों में गिरावट का रुख देखने को मिलता रहेगा। अगर मंडियों के अंदर सोयाबीन की जो आवकें हैं निरंतर बनी रहती हैं, लगातार बनी रहती हैं, तो अब किसान ही हैं जो सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी ला सकते हैं।